चालाक खरगोश। जंगल के निकट ही एक किसान का खेत था। किसान ने काफ़ी मेहनत करके खेत में साग सब्जियों की क्यारियां तैयार की और उसे अपनी मेहनत का फल भी मिलने लगा। उधर एक खरगोश रोज उसकी सब्जियों का सफाया करने लगा। किसान ने एक फंदा तैयार किया ताकि जब चोर आए तो उसमें फंस जाए। अगली सुबह जब किसान अपने खेत पर पहुंचा तो वह खरगोश को फंदे में फंसा देखकर बड़ा खुश हुआ। तो तू है जो इतने दिन मेरी साग सब्जियां चुराता रहा, ठहर, तुझे चोरी करने का मजा चखाता हूँ। इतना कहकर किसान चला गया। ठीक उसी समय उसे वहाँ एक गीदड़ दिखाई दिया। गीदड़ को देखकर खरगोश बड़े ठाठ से मुस्कुराया। इस पर गीदड़ बोला, क्या बेटा, यहाँ कहाँ बैठे हो और तुम्हारे गले में यह रस्सी कैसी है? बड़े ही खुश नजर आ रहे हो। खरगोश अब और भी खुश नजर आने की कोशिश करने लगा और बोला, क्या बताऊं बड़े भाई, बच्चों की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वैद्य जी के पास जा रहा था। रास्ते में गाय फूफी मिल गई। बोली, मेरी बेटी की शादी है, तुम्हें ज़रूर मेरे साथ चलना होगा। मैंने लाख कहा कि मैं बहुत ज़रूरी काम पर जा रहा हूँ, पर वह न मानी। उसने मुझे यहाँ बांध दिया और जाते जाते कहती गई कि कोई मुझे लिवाने आएगा। अब तुम ही बताओ बड़े भाई, मैं क्या करूँ? बच्चों को दवाई तो पहुँचानी ही होगी, नहीं तो उनकी तबीयत बिगड़ सकती है। हाँ, अगर तुम शादी पर जाना चाहते हो तो तुम मेरी जगह आ जाओ। गीदड़ खरगोश की बातों में आ गया और बोला, ठीक है, मैं शादी पर जाना चाहता हूँ, मुझे कभी कोई नहीं बुलाता। और इतना कहकर उसने खरगोश को आज़ाद कर दिया। जब गीदड़ खरगोश की जगह पर आ गया और वह अच्छी तरह जकड़ा गया तो खरगोश बोला, मैं वैद्य जी के पास जा रहा हूँ, शादी वाले अभी आ रहे होंगे। और यह कहकर वह वहाँ से खिसक लिया और पास की एक झाड़ी में जा छिपा। इतने में किसान अपने हाथ में एक मजबूत छड़ी लिए वहाँ आ पहुँचा। उसने जब गीदड़ खरगोश की जगह पाया तो बोला, तो यह बात है, साग सब्जी खाने वाला गायब है और उसकी जगह यह मुर्गी चोर आ फंसा है। कोई बात नहीं, इसकी ही पहले खबर लेता हूँ। और यह कहकर वह गीदड़ को अंधाधुंध पीटने लगा और उसे तब तक पीटता रहा जब तक कि छड़ी के रेशों नहीं निकल आए। किसान की छड़ी तब पूरी तरह खत्म हो गई तो वह अपने कुत्ते को लाने चल पड़ा। इतने में खरगोश फिर वहाँ दिखाई दिया और गीदड़ से बोला, क्यों बड़े भाई, मजे में तो हो ना? अभी शादी वाले तुम्हें लिवाने नहीं आए? गीदड़ यकायक रो पड़ा, बोला, मुझे शादी पर नहीं जाना है, मुझे जल्दी से इस फंदे से छुड़ा दो। खरगोश होशियार था, वह समझता था कि गीदड़ को फंदे से छुड़ाने का क्या मतलब होता। वह अपनी जान गंवाना नहीं चाहता था, इसलिए उसने गीदड़ से इधर उधर की हाँकते हुए किसान का इंतज़ार करना ठीक समझा। तब गीदड़ मारे डर से थर थर कांपता रहा। थोड़ी ही देर में उसे कुत्ते के साथ किसान आता दिखाई दिया। जैसे ही खरगोश ने किसान को आते देखा, वैसे ही उसने गीदड़ का फंदा खोलना शुरू कर दिया। गीदड़ अब आज़ाद था। गीदड़ को देखकर किसान के कुत्ता वहीं खड़े हो गया और उस पर झपटने का मौका देखने लगा। तब खरगोश और गीदड़ वहाँ से निकल भागे और अलग अलग दिशाओं में दौड़कर उन्होंने अपनी जान बचाई।